हेलो फ्रेंड्स, आज हम पालक की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सब्ज़ी बनाने वाले हैं और ये जो रेसिपी है बिल्कुल नई है, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सब्ज़ी बनकर तैयार होती है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर लिया है मैंने पालक, तो पालक को मैंने पहले से ही अच्छे से वॉश कर लिया था। उसके बाद हम कट कर लेते हैं। तो मैंने प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च पहले से ही कट करके रख लिए थे और अब पालक को भी कट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने सारे पालक को अच्छे से कट, बारीक बारीक कट कर लिया है। उसके बाद हम एक पैन लेंगे, पैन में डालेंगे थोड़े से मूंगफली के दाने और दो चम्मच बेसन और इन दोनों को अच्छे से भून लेंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं साइड में। और अब हम एक कढ़ाई लेंगे और उसमें डालेंगे एक चम्मच घी और उसके बाद जो हमने पालक कट करके रखा हुआ है वो डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये स्टेप करने से बहुत ही ज़्यादा पालक में टेस्ट आता है। तो आप इसे बॉईल करने की जगह इस तरह से भूनें। उसके बाद एक कढ़ाई में तेल ले लेंगे और उसमें डालेंगे जीरा, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और दो सूखी लाल मिर्च डाल देंगे। उसके बाद हम इसमें कुटा हुआ धनिया डाल देंगे और इन्हें भून लेते हैं। उसके बाद इसमें बारीक कटे हुए प्याज डाल देंगे और प्याज को भी भून लेंगे। अब यहाँ पर हल्दी पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे आधा चम्मच। उसके बाद इसमें हम थोड़ी सी जो हमने टमाटर कट करके रखे हुए थे वो डाल देंगे और उसके बाद हम इसमें थोड़ी सी हींग डाल देते हैं और नमक डाल देंगे, धनिया पाउडर डाल देते हैं, थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे। उसके बाद इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब यहाँ पर हमारे पालक जो है बॉईल हो चुका है और मूंगफली और बेसन था उसे हम ग्राइंड कर लेंगे। और उसके बाद जो हमारा ये पाउडर बना था मूंगफली और बेसन का वो डाल देंगे और इन्हें कर लेते हैं अच्छे से मिक्स। उसके बाद इसमें पानी डाल देंगे, जितना थिक आप रखना चाहें उतना इसमें पानी डाल दें। तो यहाँ पर थोड़ा सा पानी और डाल देते हैं। और उसके बाद जो हमने पालक भून के रखा हुआ है, हमने बॉईल नहीं किया है, इसे भूनना है तो उसे डाल देंगे। और ये देखिए कितने अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है, बॉईल करने की ज़रूरत नहीं पड़ी है इसे क्योंकि पालक में ऑलरेडी पानी होता है। उसके बाद इसमें थोड़ा सा पानी और डाल देते हैं और अब इसमें हम थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे। और अब ये हमारा जो पालक की जो टेस्टी सी सब्ज़ी है बनकर बिल्कुल तैयार है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करना, देखिए कितनी टेस्टी लग रही है। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.